एकनाथ शिंदे महराश्यों के मुखे मंत्री पद की शपत ले चुके हैं। इस दोरान एक शक्स ने शिंदे से जुड़ा एक ऐसा किस्सा सुनाया जो उसने अपने परिवार के बड़े बूरों से सुना था। शिंदे सहाब ने रात को रिक्षा निकाल कर उस महिला को अस्पताल छोड़ा था। जिसके बाद महिला ने बच्चे को जन्म दिया। आज वो बच्चा बड़ा हो गया है। उसकी उम्र 34-35 साल होगी। ये मदद करने का जुनून उनके अंदर पहले से ही था। महराल गुरुवार यानी 30 जुलाई 2022 का दिन पूरे महराश्र के लिए राजनेतिक रूप से एतिहासिक रहा। शिवसेना से सियासत की शुरुआत करने वाला एक शक्स राज्य का मुख्यमंतरी बना। दुपहर को जब बीजेपी नेता और पूर सीयम देवेंदर फटनवीज राजपाल भगत सिंग कोश्यारी से मिलने राजभवन पहुचे तो हर किसी को यही लग रहा था कि वो फिर सीयम बनेंगे। लेकिन बाहर आकर देवेंदर फटनवीज ने शिंदे के सीयम बनने की घुश्रा कर हर किसी को हैरान कर दिया। इसके बाद चर्चा होने लगी कि शिंदे सीयम बनेंगे तो फटनवीज का क्या होगा। क्योंकि वो कह चुके थे कि वो सरकार का हिस्सा नहीं बनेंगे। आलकि इसके थोड़ी ही देर बार बीजेपी आला कमान के कहने पर उन्होंने एकनाच शिंदे के नेत्रतुम वाली सरकार में शामिल होने की हामी भड़ दी और शाम को शिंदे के साथ शपत भी ली। देखते रहेए दी ललन टॉप शुक्रिया। चुनावी कवरेज, परताल और आसान भाषा में पाईए ललन टॉप की वीडियो सबसे पहले, पेस्बुक और यूट्यूब से भी पहले, खबरे और वीडियो का आपको मिलेगा नोटिफिकेशन, बड़ी खबर हो या फिर हो किस से सब आपके फेवरिट सेक्शन आपको ह में बताने, इतना ही नहीं, क्रिकेट मैच का स्कोर और अलाके में मौसम का जोर भी जानिये, आज ही गूगल प्ले स्टोर पर जाईए और दीवलन टॉप एप इंस्टॉल कीजिए